असलाम अलेकुम, मेरी असान इसलामियात, बराय जमात दोम दोम जमात, आज हमने आपके सबग जूट के इसानात की मश्खल करेंगे सवाल नमर एक, खाले जगा पूर करें जूट बोलने से इंसानों के दर्मियान नफरत पैदा होती है जूट बोलने से इंसानों के दर्मियान नफरत पैदा होती है जूटे लोगों पर अल्ला ताला की लानत है जूटे लोगों पर अल्ला ताला की लानत होती है जूट इंसान को बुराई की तरफ ले जाता है जूट इंसान को बुराई की तरफ ले जाता है डैश इंसान की नजात का बाइस बनता है सच सच इंसान की नजात का बाइस बनता है जूट बोलने वाले शक्स की इज़त नहीं होती जूट बोलने वाले शक्स की इज़त नहीं होती सवाल नबर दो सवालात के जवाब लिखिए जूटों के बारे में कुरान मजीद में क्या एशाध है? इसका जवाब और जूटों पर अल्ला ताला की लानत सवाल नबर दो जूट बोलने के कोई से तीन नुकसानात लिखिये इसका जवाब नमबर वन जूट बोलने वाले की कोई इज़त नहीं होती नमबर दो हर शक्स उसको बुरी नजर से देखता है नमबर तीन जूट बोलने वाले की दुआ कुबूल नहीं होती जमादों हमने जूट के नुकसानात सबर की मश्क हल की है आपने ये मुकमल मश्क अपनी किताब पर हल करनी है और नीट कॉपिस के उपर खुशकत करके लिखनी है और इसको अच्छे से याद करना है अलाहाफिस